राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुँचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक 28 अगस्त का विचार, त्याग और पराक्रम देश के आधार। कोई भी राष्ट्र अपने युवकों के इंद्रिय विषयों तथा क्लीवता में लिप्त हो जाने पर जीवित रहने की आशा नहीं कर सकता है। यह क्षय तथा विनाश का निश्चित लक्षण है। भले ही कुछ काल विशेष के लिए राष्ट्र कितना भी समृद्धशाली तथा शक्तिशाली हो जाए। एक बार एक अमेरिकी संवाददाता यह जानने के लिए मुझसे मिलने आया कि अमेरिका तथा रूस की वर्तमान खींचातानी में अपने संघ की सहानुभूति किस ओर है, परंतु हम तो अपने ही पैरों पर दृढ़ खड़े रहते हैं, अपने आप को किसी भी ओर खींचने नहीं देते। उसने पूछा, आपकी आजकल के अमेरिका के बारे में क्या राय है? मैंने उत्तर दिया, अमेरिका बड़ी तेज़ी के साथ आत्मविनाश के मार्ग पर जा रहा है। आप जरा अपने वस्त्रों को देखें। आप एक ढीला ढाला फैशनेबल वेश पहने हुए हैं। आपकी जेब जेब में कंघा है। वह आजकल के सामान्य अमेरिकी की स्त्रैण प्रकृति का परिचायक है। प्रथम विश्व युद्ध में मित्र सेनाओं का सर्वोच्च सेनाधिकारी एक फ्रांसीसी मार्शल फोश था। उस समय उस राष्ट्र की इतनी पराक्रमयुक्त स्थिति थी कि उन्होंने विकट निश्चय के साथ जर्मनी से मोर्चा लिया और अंततः युद्ध में विजय प्राप्त की। उन्होंने जर्मनी का एक बड़ा हिस्सा भी अपने अधिकार में कर लिया, परंतु विजय के पश्चात फ्रांसीसी लोग इंद्रिय लोलुपता तथा सुखोपभोग के शिकार हो गए। वे मद्यपान, नाच गाने में लिप्त हो गए, जिसके फलस्वरूप अपने विशाल सैनिक संगठन तथा अपनी मेजिनो रेखा के होते हुए भी द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मन आक्रमण के पंद्रह दिन के अंदर ही फ्रांस का पतन हो गया और फ्रांस के आकस्मिक तथा पूर्ण पुरुषत्व की शक्ति को उखाड़ फेंका गया। हमारे देश में भी परिस्थिति भिन्न नहीं है। तरुण पुरुषों का आधुनिक फैशन बना है अधिकाधिक स्त्रैण रूप में दिखाई पड़ना।
वेश में, स्वभाव में, साहित्य में और अपने दैनंदिन जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में आधुनिकता का अर्थ हो गया है स्त्रैणता। यौन हमारे सभी आधुनिक साहित्य का एक सर्वव्यापी विषय विशेष हो गया है। संसार भर के देशों के इतिहास ने बार बार यह प्रकट किया है कि यौन प्रभावित साहित्य ने ही राष्ट्रों तथा सभ्यताओं के विनाश की निश्चित भूमिका तैयार की है। यह है संक्षेप में स्वातंत्र्य काल में हमारे राष्ट्रीय जीवन का आंतरिक चित्र। यह खतरे का संकेत है जिसके प्रति हम दुर्लक्ष्य नहीं कर सकते। इन परिस्थितियों में केवल संघ ही एक ऐसा संगठन है जिसने अपने समाज को एक ऐसे शुद्ध, पवित्र, कल्याणकारी तथा संगठित जीवन में सूत्रबद्ध करने का निश्चय किया हुआ है, जो त्याग एवं पराक्रम की भावना से युक्त हो और जो हमारे प्राचीन तथा गौरवशाली राष्ट्रत्व की भावात्मक तथा स्थायी नींव पर आधारित हो। अपने राष्ट्र की रक्षा तथा पुनर्निर्माण के लिए ऐसे ही संगठन का आसरा लिया जा सकता है। और यही है आह्वान अभी तक अपूर्ण इस कार्योद्देश्य का, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के निरंतर विकसित होते हुए तथा निरंतर बढ़ते हुए कार्य के पीछे की प्रेरक शक्ति है। असुर वृत्ति का विनाश करते कई हुए अवतार यहाँ पर। असुर वृत्ति का विनाश करते कई हुए अवतार यहाँ पर। आक्रामकों को परास्त करने कई हुए ये महावीरवर, कई हुए ये महावीरवर। भारत माता की जय। वंदे मातरम।